पाबंदियों में कुछ धीर देते हुए राजी सरकार की तरब से सरकारी और गैर सरकारी कारेलों को आज से खोल दिया गया है जमाई शेष्टी की वज़े से सरकारी कारेलों तो आज छुपती है लेकिन प्राइवेट खुल चुके है इस वक्त हम वज़े थे सौटनेक में जहां आईटी सेक्टर में काम करने वाले एक हमने कई ऐसे लोगों से मुलाकात की जिनोंने अपने पहले दीन के बारे में बताया हम आपको यहां यह बताते चले कि सरकार की तरफ से कारियाले तो खुल दिये गए हैं लेकिन ट्रांस्पोर्टेशन की ववस्ता पर अभी पूरी तरह से पाबंदी लगी लिए इसकी लोगों को भर के ऑफिस आने में खासा दिपत्तों का सामना करना पढ़ रहा है जो लोग काफी दूर रहते हैं उन्हें तो आफिस की तरफ से वर्क फ्रोम ओम के लिए बोल दिया गया है लेकिन कुछ ऐसे भी है जिनके लिए कंपी की तरफ से गाड़ी की ववस्ता की गई है इनी में से कुछ लोग आईटी या दूसरे सक्तर के हैं जिए अपने ही ट्रांस्पोर्टेशन व्यवस्ता करके ऑफिस तक आना पड़ेगा है इसमें उनके पैसे भी फर्चे हो रहे हैं और समय भी जाना आए आप यहां पने दीदी को लेने आये हैं अठी नांए कर पित लेने आया लेकिन आए आड़े कर दो कि आज आवे जा रहा है सफोड़ोने के लिए घर में जाना एक आनो को ज्याधत की व्यवस्ता नहीं दभा लेकिन ऐसा है खोल दिया कर अनदे बगयाख वगवान जाने ठेंश फोल दीले किया होई पूरा गारी कुछ नहीं चल रहा है, कुछ भी नहीं चल रहा है, उपर से पोलिस का दिक्कत है, हम लोग बैंक वारे हैं, तो अब बहुत ही दिक्कत हो रहा है, ना दिक्कत है, अदर पूछने लायक में रहा है आज काम का पहला दिन था, मुश्किली लिए आएंगी, ये भी लोगों को पता चल गया है, आने वाले दिनों में किस तरह से इहीं किनोतियों का सामना करते हैं, वे अपने गंतवी तक पहुचेंगे, ये हम बराबर देखते रहे हैं, क्यामरा में धुटेन के साथ में सोनू तक पूजा तनमारको चल्ड़ा है, ये ये ओना आपशा जिए अश्केंगे, पूजा जिए अबराबर में धीर देखते हैं, आपक मुझा करते हैं, ये अपने लिए जहाने साथ में आपकोना में धाफश की तरहिता है, को ये ये जोर्चत शक्ता हैं, उच्याना जोर्च